हेलो जय हिंद साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel digital Sahayata पर। तो साथियों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे मुख्यमंत्री ladli behna awas yojana की जो पहली किस्त है लाभार्थियों के खाते में ट्रांसफ़र करने को लेकर जो डेट निकल कर आई है उसी के विषय में, कब तक लाभार्थियों के खाते में पैसे ट्रांसफ़र किए जाएंगे और कितने रुपए जो है ट्रांसफ़र किए जाएंगे, इसको लेकर दोस्तों एक क्लियर जानकारी जो है आज के डेट में निकल कर आ चुकी है। इस वीडियो में मैं आप लोग को पूरी जानकारी दूंगा, तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करते हैं, अगर हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि इस प्रकार के कोई भी वीडियो हम कभी भी अपलोड करें तो सबसे पहले जानकारी आपको मिल सके। तो साथियों, सबसे पहले तो मैं आप लोग को बताना चाहूँगा, अभी तक जो मुख्यमंत्री ladli behna awas yojana के पोर्टल पर रजिस्टर्ड लाभार्थियों की संख्या है वो पंद्रह लाख से ज़्यादा हो चुका है और जिसमें बताया गया है कि पहले चरण में साढ़े चार लाख से ज़्यादा लाभार्थियों को दोस्तों इस योजना का लाभ मिलना है। अब यहाँ पर जो डेटा हमारे सामने निकल कर आ रही है उसमें आ, सभी लाभार्थियों का दोस्तों जो अकाउंट वेरिफिकेशन है वो की जा रही है और जैसे ही अकाउंट वेरिफिकेशन होगी तो लाभार्थियों के खाते में पैसे ट्रांसफर किए जाएंगे। और जो लेटेस्ट अपडेट मध्य प्रदेश सरकार की तरफ से दी गई है उसमें यह भी बताया गया है कि सत्रह सितंबर से लेकर जो है पाँच अक्टूबर तक इस योजना के तहत पंजीकरण चलेंगे, जिसमें जितने भी योग्य लाभुक हैं वो अपना पंजीकरण कर सकते हैं। उसके बाद वेरिफिकेशन होगी। वेरिफिकेशन जैसी होती है, जितने भी लाभार्थियों का अकाउंट वेरीफाई होगा उसके बाद लाभार्थियों के खाते में पैसा ट्रांसफर किए जाएंगे, ये क्लियरली जानकारी दी गई है। तो साथियों, अभी जो लेटेस्ट अपडेट है उसमें यह बताया जा रहा है कि पाँच अक्टूबर को मुख्यमंत्री ladli behna awas yojana के तहत लाभार्थियों के खाते में पहले फेज के अंतर्गत पहली किस्त की राशि जो है ट्रांसफर की जाएगी। यहाँ पर टोटल अमाउंट जो है दोस्तों वो दो लाख रुपए तक जो है हो सकते हैं। इससे संबंधित घोषणा जल्द ही की जाएगी। जो टोटल अमाउंट है वो कितनी होगी और पहली किस्त में लाभार्थियों को कितने रुपए मिलेंगे उससे संबंधित भी जानकारी जल्द ही निकल कर आएगी। यहाँ पर जैसे ही साथियों पैसे ट्रांसफर होगी उससे पहले ही जानकारी आएगी और अभी जो मध्य प्रदेश गवर्नमेंट की तरफ से जानकारी दी गई है उसके आधार पर यही बताया जा रहा है कि पाँच अक्टूबर को मुख्यमंत्री ladli behna awas yojana के तहत पहले फेज के लाभार्थियों को पहली किस्त की राशि खाते में ट्रांसफर की जाएगी। तो साथियों, अगर आपने पंजीकरण करा लिया है तो दोस्तों आपको क्या करना है, इस पोर्टल का लिंक साथियों आपको स्कीम इन्फो डॉट इन के हमारे ऑफिशियल वेबसाइट पर मिलेगा। आप वहां पर जाके दोस्तों इस पर जो है चेक कर सकेंगे। आपको सिर्फ गूगल में जाके स्कीम इन्फो सर्च करना है, नंबर वन पे आपको वेबसाइट दिखेगा, उस पर क्लिक करके आपको जो है वेबसाइट पर जाना है और वहां से आपको सारी डिटेल्स जो है चेक करना है। अब यहाँ पर क्या है दोस्तों, जितने भी लाभार्थी रजिस्टर्ड है उनका डेटा अब जो है पंचायत वार आ चुका है। जैसे ही हम यहाँ पर जो है मध्य प्रदेश के बाद किसी भी डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करते हैं और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर सबमिट बटन पर हम लोग क्लिक करते हैं, तो मैं आप लोग को दिखाना चाहूँगा जैसे हम, तो हमारे सामने जो डेटा है वो और भी निकल कर आ जाती है। यहाँ पर जैसे हम लोग सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे तो जो डेटा है हमारे सामने निकल कर आएगी। उसमें सभी प्रखंड में कितने लाभार्थियों का पंजीकरण हुआ है वो डेटा यहाँ पर शो किया जा रहा है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप भी चेक कर सकते हैं और पता लगा सकते हैं कि आपका जो अभी स्टेटस है वो क्या है, वेरिफिकेशन हो चुका है या फिर नहीं। तो साथियों ये थी जानकारी जिसमें मैंने आप सभी को बताया कि मुख्यमंत्री ladli behna awas yojana के तहत लाभार्थियों को कब पैसे दिए जाएंगे, कितने राशि लाभार्थियों के खाते में ट्रांसफर होगी, साथियों कितने लाभार्थी जो है अभी तक पंजीकृत हो चुके हैं, उनमें से कितने लाभार्थियों को वेरीफाई की गई है।
और
अगर जानकारी अच्छी लगी है और इस प्रकार के और भी जानकारी पाना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा के रखिएगा। धन्यवाद।